ओम वंदे गौ मातरम। मित्रों, स्वास्थ्य रक्षा से प्रभा आप सबका स्वागत करती है। मित्रों, आज हम बात कर रहे हैं मुद्राओं के विषय में। मुद्राएं विभिन्न मुद्राएं हैं। आज हम नया प्रकरण भी चालू कर रहे हैं जिसको हम मुद्रा प्रकरण का नाम दे रहे हैं। मित्रों, ये जो मुद्राएं हैं, विभिन्न मुद्राएं, ये हमारी देह पर बहुत गहरा प्रभाव डालती हैं और इनका भी हमें स्वस्थ करने में बहुत अधिक योगदान होता है। पर यदि मुद्रा ठीक से ना की जाए तो इसका जो प्रभाव है वो ठीक से नहीं आता है और साथ ही जो असर है वो कम हो जाता है और जिससे लोग कहते हैं कि भाई हमें मुद्रा काम नहीं कर रही है। तो यदि आपके साथ ऐसी समस्या है तो इस वीडियो को आप पूरा देखें ताकि आपको पता चले कि आप जो मुद्रा करें उसमें कहाँ गलतियाँ हो रही हैं, आप उसको सुधार सकें। मित्रों, सबसे पहले हम इसकी पूरी जानकारी आपको दे दें कि मुद्रा जो है, ये जो हमारा शरीर है वो पंच तत्वों से बना है। हमारे हाथों में भी पांच उंगलियां हैं। पांच उंगलियां पंच तत्वों को दर्शाती हैं। अग्नि, अंगूठा अग्नि को दर्शाता है, तर्जनी वायु को दर्शाती है, मध्यमा आकाश को दर्शाती है और उसके बाद जो है ये अनामिका वायु को दर्शाती है और जो कनिष्का है ये जल तत्व को दर्शाती है। पंच तत्वों को हमारी पांच उंगलियां दर्शाती हैं। अब ये यदि आपको याद करना है, उंगलियों के नाम तो शायद आपको याद होंगे क्योंकि अमूमन लोग लेते हैं, लेकिन आप कौन सी उंगली कौन सा तत्व बताती है वो नहीं याद रहता है, दर्शाती है वो नहीं याद रहता है। तो मैं आपको बड़ा आसान तरीका बता दें याद करने का, आप याद कर पाएंगे। अंगूठा सबसे मोटा, ऊर्जा चलती है, ऊर्जा जिससे चलती है वो अग्नि होती है, अर्थात ऊर्जा का नाम अग्नि कह सकते हैं। तो जो सबसे, अब यदि आपको कोई चीज़ पकड़नी है, जैसे मुझे मोबाइल पकड़ना है, मैं दो उंगलियों से मोबाइल को उतना अच्छे से नहीं पकड़ सकती, पर हाँ यदि मैं अंगूठा लगा दूँ तो मुझे मोबाइल आराम से मेरा पकड़ में आ जाता है। तो यदि मैं देखूं तो अंगूठे के सहारे मैं कोई भी चीज़ पकड़ सकती हूँ, अर्थात उसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है जिसे हम ऊर्जा कहते हैं। ऊर्जा बिना शरीर काम नहीं करता है, तो वो ऊर्जा अग्नि, अंगूठा। उसके बाद सबसे बड़ा, सबसे ऊपर मेरे पीछे दूर तक है आकाश, सबसे ऊंचा आकाश। उसके बाद यदि किसी को पेशाब करने जाना है और मुंह से ना बोल पाए तो उंगली से दर्शा देते हैं, ये है जल तत्व। तीन उंगलियां आपको स्पष्ट हो गई। अब बात करते हैं दो उंगलियां जो बच गई हैं, दो तत्व जो बच गए हैं, ये है, आप देख सकते हैं, ये है तर्जनी और ये अनामिका। इन दोनों को आपको याद करना होगा और जब आप मुद्राएं करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ कौन सी उंगली क्या बताती है। तो आप जब हम आपको मुद्रा का पूरा प्रकरण बताएंगे तो आपको सारी बातें स्पष्ट हो जाएंगी। अब बात करते हैं मुद्राएं कितनी देर करनी होती है। मित्रों, मुद्राओं को करने का समय कोई निर्धारित नहीं होता है। आप 15 मिनट से 20 मिनट से लेकर 2-3 घंटे भी मुद्राएं कर सकते हैं। आपके पास कैसा समय है, आपको कैसा रोग है, कितनी देर आपको करना है, ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप कितनी जल्दी ठीक होना चाहते हैं। आप खाली समय को मुद्रा लगा के भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप पूरा दिन भी मुद्रा लगा के रख सकते हैं। और कुछ मुद्राएं हैं जो चलते फिरते भी हो सकती हैं, वो हम आपको बता देंगे, आप चलते फिरते कर सकते हैं। कुछ मुद्राएं हैं जिस स्थिति में होंगी हम उसका पूरा विवरण आपको देंगे ताकि आपको आगे की सावधानी आप रख सकें। और साथ ही एक बात का विशेष ध्यान रखें कि जब आप मुद्रा कर रहे हैं, आपकी जो पीठ है वो हो सके वहां तक सीधी रहनी चाहिए। तो इसके लिए यदि आप वीडियो देखेंगे, हमारी प्लेलिस्ट है, सब कुशल है, प्राणायाम के प्रारंभिक चरण जो वीडियो विवरण में आपको मिल जाएंगे वो हमने दिए हुए हैं। तो आपको कैसे सीधा बैठना है, आप जमीन पे बैठे हो, कुछ बिछा के बैठे हैं, कैसे बैठना है, हमने सब aasan कैसा सब हमने बताया हुआ है। उसके बाद आप कुर्सी पे बैठ सकते हैं, आप लेट के भी कर सकते हैं, पर आपकी पीठ सीधी होनी चाहिए। यदि आपकी पीठ सीधी नहीं, क्योंकि लोग करते क्या हैं, ऐसे बैठ के मुद्राएं करने लग जाते हैं, लोग ऐसे करने लग जाते हैं। तो कैसे भी आप हाथ रखेंगे, कैसी भी उंगलियां होंगी, तो आपको परिणाम पूरा नहीं मिलता। क्योंकि हमने देखा है लोगों को मुद्रा करते हुए, हम ध्यान मुद्रा लगा रहे हैं, ध्यान मुद्रा कहने को तो लगा ली और करते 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 हो गए ऐसे। तो आप कहें कि मुद्रा असर नहीं कर रही है, हाँ, ये मुद्रा आपको असर नहीं करेगी। जितनी देर आप सीधे बैठे थे उतनी देर आपको मुद्रा असर करेगी, उसके बाद मुद्रा का असर बंद हो जाता है। और वैसे जितनी देर आपकी मुद्रा सही तरीके से लगी है वो असर मिलता है, उसके अलावा असर नहीं मिलता है। तो आप इस बात का यदि अपने मस्तिष्क में ठीक से ध्यान रखते हैं तो आप ये बड़े आसानी से कर पाएंगे, बड़े आराम से कर पाएंगे। और साथ ही आपकी जो कलाई है वो घुटने पे होनी चाहिए। कुछ लोग क्या सोचते हैं, उनको लगता है कुछ सीरियल आदि में देखते हैं कि हाथ सीधा होना चाहिए, तो वो हाथ सीधा करने के चक्कर में यहाँ से तनाव खिंचाव ले लेते हैं और कई बार के घुटने जमीन पर नहीं आते हैं। आप देख सकते हैं मेरे घुटने जमीन पर आ जाते हैं। कुछ लोगों के घुटने ऐसे रहते हैं, वो ऐसे बैठते हैं तो घुटने बहुत ऊपर रहते हैं, तो भी आपकी कलाई घुटने पर ही आएगी। ऐसा नहीं कि आप कुछ और कर लें, ऐसा नहीं करना है, आपकी कलाई घुटने पर ही रखनी है। यदि आप बैठने का तरीका सही रखते हैं तो आपके घुटने थोड़े और नीचे आ जाएंगे। जितने नीचे आ जाए उतना नीचे ले आइए कि यदि आप पद्मासन लगा लेते हैं तो घुटने और अच्छे से हो जाएंगे सीधे, तो आप और अच्छे से कर पाएंगे। ये देख लीजिए, और अच्छे से लग जाता है तो आप और अच्छे से कर पाएंगे। लेकिन कुल मिला के मुद्रा आपको करते समय कुछ विशेष बातों की जो सावधानियां रखनी है हमने आपको बताई हैं, ताकि आपको मुद्रा करने में समस्याएं ना आए और आप आसानी से मुद्रा कर सकें। और जितनी देर आप मुद्रा करते हैं उतनी देर आपका ध्यान यदि सांसों पर रहता है तो आपकी मुद्रा का असर दुगना हो जाता है। और साथ ही यदि आप उसको ठीक से करते हैं, आपका दोनों जगह मुद्रा पे भी और सांसों पे ध्यान रहता है, तो आपका मन भटकने से बच जाता है, आपका ध्यान लग जाएगा। और यदि साथ ही आप सोचते हैं कि भी हमें रोग भी ठीक करना है, हमें जल्दी रोग ठीक करना है, तो साथ में थोड़ा प्राणायाम भी करिए, तो आपको मुद्रा बहुत अच्छा काम देगी। मित्रों, मुद्राओं का इस्तेमाल करके हमने देखा है बहुत से लोग जो प्राणायाम नहीं कर पा रहे हैं वो सांस तो ले ही सकते हैं, तो सांस लेने के साथ ये दो मुद्रा करते हैं तो उनको बहुत अच्छे असर मिलते हैं। आप करके देखिए, आपको पता चलेगा। बिस्तर पे पड़े पेशेंट यदि आप मुद्रा भी नहीं कर पा रहे तो मात्र सांसों पे ध्यान करते रहिए, आपको उससे भी लाभ मिलेगा। और धीरे धीरे जब आप कर पाए तो मुद्रा करना आरंभ करिए आपका लाभ बढ़ता चला जाएगा। मित्रों, मुद्रा जैसा कि बताया 20 मिनट से लेकर आप जितना करना चाहें कर सकते हैं। और भोजन के कितने समय बाद, तो यदि आपको मुद्रा करने में कोई दिक्कत आ रही है, कोई समस्या आ रही है, तो आप उसको तुरंत बंद कर दें, क्योंकि कई बार क्या है, कुछ मुद्राएं ऐसी हैं जिनमें गर्मी बढ़ जाती है, ठंडक बढ़ जाती है। हम आपको जब मुद्रा बताएंगे तो विशेष रूप से उसकी सावधानियां भी बताएंगे। पर अभी हम आपको यदि करते समय कुछ गड़बड़ हो रही है, आप मुद्राएं कुछ मुद्रा कर रहे हैं उसमें आपको समस्या हो रही है, तो आप उस मुद्रा को तुरंत बंद कर दें, उससे आपको लाभ नहीं होगा। और क्या गड़बड़ियां होंगी, क्या समस्या आएंगी, वो भी हम आपको जब वो मुद्रा बताएंगे तो हम आपको बताते चले जाएंगे, ताकि आपको कोई भ्रम ना रहे। और कोई फिर भी कोई प्रश्न बचता है तो टिप्पणी वीडियो पर करिए, उत्तर आपको जल्दी मिल जाएगा। और वीडियो विवरण के जो वीडियोस हैं वो नियम पालन प्राणायाम के वीडियोस हैं, और हर वीडियो में हमने दे रखे हैं, हमारी बहुत सारी प्लेलिस्ट हैं जिनमें हमने अलग अलग रोगों पर वीडियो दे रखे हैं। आप उन वीडियोज़ को देखिए और अपने रोगानुसार वीडियो चुनिए, नियम पालन प्राणायाम करिए। मन मस्तिष्क शरीर का, बाल झड़ने से लेकर कैंसर तक के सभी रोगों का समाधान आप कर सकते हैं। ये आपके हाथ में है, बिना किसी खर्चे के, अधिक खर्चा आपका नहीं लगेगा, समाधान हो जाएगा। प्रश्न वीडियो पर डालते हैं, उत्तर आपको जल्दी मिलेगा। धन्यवाद। वंदे मातरम।